कॉंग्रेस पार्टी को मिटाना है। हिंदुस्तान से कॉंग्रेस पार्टी को मिटाना है। राहूल गांदी का बैंकॉक में जाना चर्चा का विश्या बन गया। हर व्यक्ति को अपना आद्म चिंतन करने का अधिकार है बैंक को कि ची लगा यार क्या बात करते हैं राहुल जी कहां चले हैं आप लोगा बात करते हैं आप यह हैं अभी है राहुल चले है हाला कि मेरा ये निजीमत है कि उनका अधिकार अध्रılar चिंत्न का है और उसका उसमें उनका क्रिटिसिजम नहीं होना चाहिए एक साल के अंदर में अभी उन्होंने राष्ट्रिय अध्यक्ष की घोशना एक साल पहले हुई एक साल के अंदर में अगर ऐसा रिजल्ट आया है जबर्दस क्रांतिकारी रिजल्ट आया है कि सारी दुनिया जो बात कर रही है 347 के साथ इधर शीला दीक्षित दूसरी तरफ बहुत मायूस दिखाई दे रही है ये तस्वीर ये चहरा आज कॉंग्रेस पार्टी की पूरी कहानी लिख रहा है आज अपको वादा करता हूँ आज पपू फेल नहीं है पाउल पाँ में है कि पिसर हो गया पास हो गया वो नेपाल मेसेज लिखने गए वो भी फोन से देख देख के लिख रहे हैं किसने बोला आपको की फोन हो वो वीडियो देख लेते हैं चंता देख ले और फैसला हो जाए कि वो मैसेज कैसे लिख रहे हैं क्या खैल आपका मैं सेमत नहीं म्यूजिक कि जब तक मेरी थमनियों में लहू है राहुल भाई को लाल किला पे जंडा चड़वाए बिना नहीं मानेंगा मैं अभी शूट है पीज़िक नेताओं के सबके अब भी मुक्यमंतरी की तो नो में तो डॉली शर्मा हार गई थी हम हार गी थे लेकिन हमारी आत्मा नहीं आ रही थी हम चुना और आ पहले तो चम्चो की बात में कर रहा था चम्चो के लिए तो जाकीर ना एक आपोस्टल फीस है आप याद करिए मैंने बार बार कहा है कि आप बताइए सोनिया गांधी जी के परिवार ने स्वतंतरता संग्राम में क्या कॉंट्रिबीशन रखा है जुम्री तलया से लड रही सो तंतरता संग्राम के लिए तंतरत था है जुम्री तूजी को करैंग अशचतिखँ जिए आप ढोउसले था का बंचोट माजर चोट भुटका एंडिगे